नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं भारत के महामारी रोग अधिनियम की। रीजन क्या है? पहली बात तो यही है कि ये जो महामारी रोग अधिनियम है 127 वर्ष पुराना है, तो बहुत ज़्यादा पुराना हो गया अपने आप में ये। वहीं दूसरी खास बात यही है कि विधि आयोग जो है हमारा, उसने इसके लिए रिकमेंड किया है कि इसमें सुधार की आवश्यकता है। यह वर्तमान परिस्थितियों में परिस्थितियों के अनुरूप किसी भी विशेषता को पूरा नहीं करता है, मांग को पूरा नहीं करता है, जो भी हम लोग की डिमांड है। और यह जो कानून है, इस कानून को अधिक कड़े किए जाने की आवश्यकता है, क्योंकि बीते दिनों जिस प्रकार से महामारी के दौरान हमारे देश की जनता परेशान हुई है, नागरिक परेशान हुई है, तो इस वजह से ज़रूरी है कि आगे अगर कभी भी ऐसी आपदा आए उस दौरान हम ऐसी चीज़ों को फिर एक बार अनुभव ना करें। इसीलिए इस प्रकार के कानून का होना ज़रूरी है जो प्रत्येक नागरिक के स्वास्थ्य के साथ एक अच्छी और उचित व्यवस्था की स्थापना करे। तो ज़रूरी है कि हम लोग आज के पूरे इस क्लास के अंदर समझें कि 127 वर्ष पुराने जो महामारी अधिनियम है इसमें क्या खास है और क्या-क्या इसमें परिवर्तन होने की आवश्यकता है। 1897 में इसको बनाया गया था, क्या-क्या चीज़ें सुधारी जा सकती हैं, किन-किन क्षेत्रों पर फोकस करने के लिए कहा है विधि आयोग ने, हर एक चीज़ हम लोग समझेंगे। आप सभी के एग्जाम की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है, खासतौर पर मेंस की दृष्टि से। तो एक इस प्रकार का प्रश्न आपसे मुख्य परीक्षा में पूछा जा सकता है। जरूरी है कि आप इसके लिए तैयार रहें। कैसे रह सकते हैं? मेंस के लिए अपने खुद के आप लोग नोट्स बनाएं। आपको ये सभी क्लासेस तो वैसे टेलीग्राम पे मिल ही जाती है pdf फॉर्म में, लेकिन उसके बावजूद भी आपके अपने नोट्स होने ज़रूरी हैं, वही एग्जाम में खास तौर पे काम आते हैं। इसके अलावा अगर आप मेंस के लिए तैयार रहेंगे तो देखिए प्री में अगर क्वेश्चन आता है तो आप बहुत ईजिली आंसर दे देंगे, मुझे पता है, आप पे विश्वास है मुझे, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए बढ़ते हैं आगे और समझते हैं बाकी चीज़ों को। अभी क्या मामला है, हमारे देश में जब कभी भी कोई महामारी आती है तो उसके दौरान क्या-क्या चीज़ें होंगी, कैसी कैसी नीति लागू होगी, सरकार के पास महामारी के प्रसार के दौरान क्या-क्या अधिकार होते हैं, किस-किस क्षेत्र तक अधिकार का विस्तार किया गया, या महामारी के दौरान जो हमारे हॉस्पिटल्स हैं या हॉस्पिटल स्टाफ है, डॉक्टर्स हैं, उनको किस प्रकार से बिहेव करना है, किन-किन चीज़ों पर वह ध्यान रखेंगे या क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, नहीं कर सकते, हर एक बात जो है वह इसी कानून में की गई है, बट पुराना है। तो इसी वजह से ज़रूरी है कि औपनिवेशिक काल के प्रतीक जो हैं हम लगातार उनको मिटा रहे हैं। एक स्थिति तो यही है हम लोग के पास में, जितने भी पुराने कानून हैं स्वतंत्रता से पहले, हमारी वर्तमान सरकार ने पहले फैसला किया हुआ कि जो कॉलोनियल साइन है उन सभी को हम लोग अभी चेंज करेंगे और जितने भी औपनिवेशिक प्रतीक अभी व्यवस्था बचे हों धीरे धीरे करके उठा दिया जाएगा। पीछे बहुत सारे बदल दिए गए हैं, आप सभी को पता है, आप लोग रेगुलर क्लासेस के माध्यम से देख रहे हैं, जान रहे हैं, समझ रहे हैं चीज़ों को। तो ब्रिटिश काल का है, इसको हम लोग बदलेंगे। वहीं साथ साथ दूसरी बात यहाँ पर यही है कि जब कोई चीज़ बहुत अधिक पुरानी हो जाती है तो भी ज़रूरी होता है कि बदल दिया जाए, क्योंकि 1897 में बनाया गया था।
जब उस दौरान इसको बनाया गया था तो तत्कालीन परिस्थितियों के अनुरूप इसको बनाया गया था, उस समय की स्थिति के अनुरूप बनाया गया था। लेकिन अब 2024 में स्थितियां बदल गई है। उस समय कोरोना जैसी कोई महामारी नहीं थी, लेकिन आज हमने देख लिया सब लोगों ने, और ये हम सबका सौभाग्य है कि हम लोग यहाँ पर अभी खड़े हुए हैं, क्लासेस ले पा रहे हैं, ज़िंदगी जी पा रहे हैं। हम लोग भी निपट गए होते तो फिर कुछ नहीं हो रहा होता ना यहाँ पे, ठीक है। वहीं साथ साथ जो अभी हमारा वर्तमान कानून है वह बताता है कि महामारी के दौरान सरकार के पास क्या क्या शक्तियां रहेंगी। शक्तियों के लिए आधार मुख्य यही कानून है। अभी वर्ष 2020 में जिस समय कोविड महामारी आई थी उस समय केंद्र सरकार ने एक अध्यादेश जारी किया था और अध्यादेश जारी करते हुए कुछ महत्वपूर्ण संशोधन किए थे इस कानून के अंदर। हालांकि देखने वाली बात यह है कि शुरुआत में अध्यादेश था और आप सभी को पता है कि जब कभी भी सरकार अध्यादेश लेकर के आती है एक निश्चित समय के बाद में जब कभी भी सरकार बैठती है, संसद का सत्र लगता है, तो उस दौरान उस अध्यादेश को रखा जाता है और सर्वसम्मति से, मतलब जो भी साधारण बहुमत की स्थिति है तो साधारण बहुमत, विशेष बहुमत की स्थिति है तो विशेष बहुमत से पारित किया जाना जरूरी होता है दोनों सदनों में। तो उस विधि को अपना करके बाद में इन्होंने चीज़ों को मैनेज भी कर लिया था, पर अध्यादेश के माध्यम से कुछ परिवर्तन कर दिए थे 2020 में। क्या क्या परिवर्तन किए थे उनको समझ लीजिए आप। जैसे कि पहली महत्वपूर्ण बात यहाँ पर इन्होंने यह परिवर्तित की थी कि अगर मान लीजिए कहीं पर भी कोई भी स्वास्थ्य देखभाल कर्मी है, चाहे वह हॉस्पिटल का स्टाफ है या वह डॉक्टर है या वह नर्स है या कुछ और भी क्यों ना हो, अगर कोई भी व्यक्ति महामारी के दौरान, मतलब कभी भी ऐसी स्थितियां आती हैं उस दौरान क्या होता है कि डॉक्टर अपनी जान पे खेल करके अपना बेस्ट दे रहे होते हैं, लेकिन कुछ लोग सोचते हैं कि उनके परिवार सदस्य चला गया है तो डॉक्टर की गलती है, डॉक्टर ने लापरवाही की और मारपीट करते हैं, कई डॉक्टर्स की जान भी चली जाती है इस दौरान, हम लोग यह भी नोटिस करते हैं। तो यहाँ पर सरकार ने फैसला किया कि इस प्रकार का कानून होना चाहिए कि अगर कभी भी स्वास्थ्य देखभाल कर्मियों के साथ कोई छेड़छाड़ करे, परेशान करे उनको, उनके ऊपर हमला करे, तो उसके लिए कड़ी सजा उन लोग को मिलनी चाहिए, तो सजा की वृद्धि कर दी गई थी। वहीं यहाँ पर इन्होंने यह भी एक फैसला किया था कि महामारी काल के दौरान सरकार के पास ये अधिकार होगा कि किसी भी व्यक्ति को वह रोके और उसकी जांच करे। जैसे कि हम लोगों ने देखा कि हर जगह पर फिर लोगों को रोका जा रहा था, चाहे आप रेलवे स्टेशन पे हैं या आप एयरपोर्ट पे हैं या बस स्टैंड पर हैं, रोक करके सरकार आपकी जांच कर रही थी, टेस्ट कर रही थी कि आप कोरोना पॉजिटिव हैं या नहीं। तो एक अधिकार सरकार को भी यहाँ पर यह मिल गया था। लेकिन ये सभी स्थितियां जो थी अब तक की हो चुकी स्थितियां हैं। अब हमारा जो विधि आयोग है वह क्यों डिमांड कर रहा है कि इस कानून में बड़े संशोधनों की आवश्यकता है या फिर एक नया कानून ही आप ले आए तो बहुत अच्छा होगा व्यवस्था के लिए, क्यों कह रहा है ऐसा? इसके पीछे का देखिए जो बड़ा कारण है वह यह है कि जो मौजूदा प्रावधान है वह भविष्य की महामारियों की रोकथाम के लिए और उनके प्रबंधन के लिए महत्वपूर्ण कमियों को दर्शाते हैं। यानी कि हमारे जो आज के कानून है वह पर्याप्त नहीं है। आगे अगर कोरोना या इसकी जैसी कोई दोबारा विपदा आती है, कोई दोबारा परेशानी आती है, तो हम लोग नहीं निपट पाएंगे, ऐसा इनका कहना। और कहना है कि बहुत सारी कमियां हैं, यदि हम लोग उन कमियों के ऊपर काम करते हैं तो बिल्कुल हम आने वाली स्थितियों के लिए तैयार हो जाएंगे, व्यवस्था बहुत अधिक सुधर जाएगी। ये हम सब यहाँ पर देख पाएंगे।
इसके अलावा क्या स्थिति है? प्रभावी निवारक। देखो, जब कभी भी क्या होता है कि हम कोई कानून बनाते हैं, खासतौर पर जो दंडात्मक कानून होता है, उसको बनाए जाने का उद्देश्य यह नहीं होता कि हम दंड देंगे व्यक्तियों को, मतलब अब तुम गए, ऐसा नहीं होता। हम कभी भी, मतलब हमारी जो सरकार है वह कभी भी कोई कानून बनाती है तो उसका उद्देश्य एक तरह से निवारक के रूप में उपयोग करना होता है, ताकि लोग जान जाएं, समझ जाएं कि देखिए अगर हमने कभी ऐसी ऐसी कोई गलती की तो उसके लिए हमें ऐसे सजा मिल सकती है, क्योंकि हमारे देश में इसके लिए ये कानून बना हुआ है। तो सरकार बस इतना चाहती है कि लोग डरें और डर करके जिस प्रकार से वह अपने जीवन के प्रति, अपने अधिकारों के प्रति, अपने स्वतंत्रता के प्रति बहुत अधिक वह चिंतित रहते हैं, चाहते हैं कि उनके साथ किसी प्रकार की छेड़छाड़ ना हो, स्वतंत्रता अधिकार सब यथावत बने रहें, ठीक उसी प्रकार आप दूसरों के लिए भी समझें कि उनकी भी स्वतंत्रता है, उनके भी अधिकार है, उनका भी जीवन है। यदि आप अपने साथ साथ उनके जीवन का भी सम्मान करते हैं तो ऐसी स्थिति में एक सभ्य समाज का निर्माण अपने आप ही हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो प्रभावी निवारक के रूप में भी अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो कानून है वह कार्य करे तो भी इनको अभी कड़ा किया जाना जरूरी है। अभी इसमें वो सभी चीजें नहीं है जो काम करे आने वाले समय में। स्वास्थ्य आपातकाल के दौरान सरकार ने कुछ नियम बनाए, चीजों को परिवर्तित किया, सजा को थोड़ा सा सुधारा, लेकिन अभी और सुधार की आवश्यकता है। जैसे कि हमारे पहले व्यवस्था यह थी कि महामारी के दौरान कभी भी लापरवाही होती है या किसी भी कानून का उल्लंघन होता है, सरकार ने कोई आदेश दिया, आपने उस आदेश की अवज्ञा कर दी, तो ऐसी स्थिति में पहले व्यवस्था यह थी कि कारावास जो रहेगा वह छह महीने का रहेगा। सरकार ने कहा कि नहीं, महत्वपूर्ण स्थितियां होती हैं, आप लोगों के स्वास्थ्य से, जीवन से खिलवाड़ कर रहे हैं, सजा अधिक होनी चाहिए, छह महीने से छह महीने बढ़ा दी और एक्स्ट्रा करके एक साल कर दी। अब एक साल की सजा है अगर आप सरकार के किसी आदेश को नहीं मानते। जैसे कि मान लीजिए सरकार कह रही है घर में रहो, लॉकडाउन है, आप बाहर घूम रहे हो, कह रहे हो मुझे कोई नहीं रोक सकता, मैं हूं और मुझे कोई महामारी नहीं छू सकती, मैं अमर हूं, अजर हूं, मेरे साथ कुछ नहीं हो सकता। आप बाहर निकल रहे हैं, पुलिस वाले आएंगे, आपको उठा के ले जाएंगे, जेल में डाल देंगे, उसके बाद में एक साल के लिए। अमर हो अजर हो बात अलग है, लेकिन जेल में बैठा हो उसके बाद में। इसके अलावा फाइन लगेगा सौ अलग, पहले था एक हज़ार रुपये का फाइन, सरकार ने कहा बढ़ा दो, पाँच हज़ार का फाइन कर दो, तो पाँच हज़ार रुपये भी देने पड़ेंगे, जेल में भी रहना पड़ सकता है। यह स्थिति आपके जीवन में हो सकती है अभी के जो भी प्रावधान है उसके अकॉर्डिंग। लेकिन विधि आयोग कहता है कि ठीक है, आपने सजा को एक वर्ष कर दिया और जुर्माने को पाँच हज़ार कर दिया, लेकिन मैं नहीं मानता कि ये पर्याप्त है, ये ठीक नहीं है हमारी व्यवस्था के लिए बिल्कुल भी किसी भी तरह से। तो यहाँ पर थोड़े से और सुधार कर लीजिए, इसको थोड़ा सा और स्ट्रिक्ट कीजिए, सजा की अवधि और ज़्यादा बढ़ाइए, ताकि हम चीज़ों को आगे और अच्छे से क्लैरिफाई कर सकें। आगे और बताते हैं उन्होंने क्या कहा। इन्होंने कहा कि जो नए आपराधिक कानून आपने प्रस्तुत किए हैं, कौन कौन से? भारतीय न्याय संहिता, इसके अलावा न्याय प्रक्रिया संहिता या फिर भारतीय साक्ष्य अधिनियम। यहाँ पर कहा गया है इन सभी प्रकार की स्थितियों के बारे में कि महामारी के दौरान अगर आप कोई गड़बड़ी करते हैं तो आपके साथ कैसा व्यवहार किया जाएगा या सजा क्या होगी, हर एक चीज़ का उल्लेख किया गया है। लेकिन यहाँ पर विधि आयोग कह रहा है कि ठीक है, आपने सजा का उल्लेख किया, सजा में वृद्धि की, लेकिन इसके अलावा एक खास स्थिति आपने छोड़ दी।
वो यह है कि महामारी कानून के अंदर भी उस प्रकार के प्रावधान नहीं किए ताकि जो कानून है हमारे सब एक प्रकार की व्यवस्था सुनिश्चित कर सके। अलग अलग जगह अलग अलग चीज़ें हैं। जब आने वाले समय में कभी भी न्यायपालिका बैठेगी इस मामले के ऊपर और निर्णय लेना होगा तो खुद फंस जाएंगे, क्योंकि अलग अलग कानूनों में अलग अलग बातें हैं। तो ज़रूरी है कि हर एक कानून सेम प्रकार की बात करे ताकि कार्यवाही त्वरित हो सके और कोई परेशानी या व्यवधान उत्पन्न ना हो। इस दौरान इन्होंने यह भी कहा कि जो जन सुरक्षा से संबंधित कर्मचारी हैं, जिसमें डॉक्टर भी आते हैं और इसके अलावा जो अदर हेल्थ जो भी होते हैं कर्मचारी, जैसे कि नर्सेज वगैरह हो गई या हॉस्पिटल का बाकी स्टाफ हो गया, तो इन सभी के लिए कहा गया देखिए जो भी व्यक्ति इस प्रकार से जन सुरक्षा से जुड़े हुए हैं, जन स्वास्थ्य से जुड़े हुए हैं, अगर वह लोग कभी भी लापरवाही करते हुए पाए जाते हैं तो उनके लिए कड़ी सजा होनी चाहिए। हमने बीते दिनों कोरोना महामारी के दौरान देखा कि ऑक्सीजन सिलेंडर थे, ऑक्सीजन अवेलेबल थी, लेकिन लोगों ने ऑक्सीजन प्रोवाइड नहीं की। लोगों के मांगने के बावजूद लगातार चीज़ों की मनाही होती रही, ना होती रही। बहुत सारे लोग जो थे वह इसी वजह से ही मरे कि हमारे पास रिसोर्सेज थे, लेकिन रिसोर्सेज को ब्लैक किया जा रहा था, महंगे महंगे दामों पर बेचा जा रहा था और जो सामान्य व्यक्ति थे उनको नहीं दिए जा रही थी, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि ये सभी जो भी आवश्यकता थी धन की उनको पूरा नहीं कर पाएंगे। तो अगर कभी भी कोई ऐसा कर्मचारी जिसके ऊपर जिम्मेदारियां दी गई हैं नागरिक स्वास्थ्य की, नागरिक सुरक्षा की, अगर वो गलत काम करता तो उसके लिए भी कड़ी सजा की व्यवस्था होनी चाहिए। हम यह व्यवस्था में चाहते हैं। इन्होंने यह भी कहा जैसे कि आप महामारी रोग अधिनियम अब आने वाले समय में तैयार करेंगे, चीज़ों को परिवर्तित करेंगे, तो इसके अंदर पहली बात तो इसको वैधानिक बल मिलना जरूरी है, यानी कि सरकार सभी चीज़ों को स्थापित करे पूरी तरह से। वहीं उल्लंघन जो होंगे उनको दो श्रेणियों में आप परिभाषित कर दें। उल्लंघन की दो श्रेणियां होनी चाहिए, पहली होनी चाहिए लापरवाही, दूसरा होता है जानबूझ के करना। आप जुड़े हुए हैं एक ऐसे क्षेत्र से जो बहुत ही अधिक संवेदनशील है, आपने वहां पर लापरवाही दिखाई है, बहुत ज़्यादा गलत है ये, ऐसा कभी भी कुछ नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो इसकी श्रेणी अलग होनी चाहिए उल्लंघन की। वहीं आप देखते आ जाता है कि बहुत बार जानबूझ के काम करते हैं, जैसे कि ऑक्सीजन अवेलेबल है, दवाई अवेलेबल नहीं दे रहे, जानबूझ के स्टॉक कर रहे हैं या ब्लैक कर रहे हैं, ये आप काम जानबूझ के कर रहे हैं धन के लालच से या किसी और लालच में, तो इसके लिए व्यवस्था अलग होनी चाहिए। तो इसलिए उल्लंघनों को दो प्रकार से अलग अलग श्रेणियों में विभाजित किया जाने से क्या होगा कि सिस्टम जो है वह बहुत अच्छा हो जाएगा और हर एक चीज़ जो होगी वह क्लियर कट हो जाएगी, जिससे कि ईजिली सब चीज़ें समझ में आ जाएगी, कोई परेशानी नहीं होगी। इसके अलावा हम यहाँ पर देखते हैं कि दोहराए गए उल्लंघनों के लिए भी अलग से व्यवस्था होनी चाहिए। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति एक बार किसी दंड में दोषी पा लिया गया है, किसी एक कार्य में दोषी पा लिया गया है, लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि वह व्यक्ति अब नहीं मान रहा, उसको बार बार वही काम करना है, वह उस तरफ ही आगे बढ़ना चाहता है। और कई बार देखा गया कि आप सेम काम में या सेम गलत काम करते पकड़े गए तो उस स्थिति में सजा जो होनी चाहिए वह बढ़ चढ़ कर मिलनी चाहिए व्यक्ति को, क्योंकि व्यक्ति नहीं मान रहा। और घर में भी तो ऐसे ही होता है ना, मान लीजिए कि आपको माता पिता कह रहे हैं, बच्चों को समझा रहे हैं कि ये काम मत करो, ये काम गलत है, पहली बार क्या दो थप्पड़ मार दिया, फिर उसके बाद देखा कि बार बार कर रहा है तो दोबारा दो दो थप्पड़ थोड़ी पड़ेंगे, उसके बाद तो फिर चीज़ें बढ़ जाएगी ना। फिर आगे समय में हो सकता है कि थप्पड़ों की संख्या बढ़ जाए, घूसों की संख्या बढ़ जाए, या बेल्ट वेल्ट भी चल जाए घर के अंदर, ये सब स्थितियाँ बिल्कुल हो सकती है, हर एक चीज़ संभव है। तो यदि कोई व्यक्ति इस प्रकार से बार बार काम करो, सजा भी बढ़ती रहनी चाहिए, इसमें भी कोई शर्माने की बात नहीं है। विधि आयोग ने यहाँ सरकार के लिए यह भी सुझाव किया कि अपराधों को संज्ञेय और गैर जमानती के रूप में स्थापित किया जाना चाहिए। सरकार पहले क्लियर कर दे कौन संज्ञेय है कौन गैर जमानती, ताकि जब कभी भी कोई गलती हो तो उसके अकॉर्डिंग ही बिहेव किया जाए, यह चीज़ें यहाँ पर स्पष्ट हो जानी चाहिए। केंद्र और राज्य की भी शक्तियों का विकेंद्रीकरण और सीमांकन किया जाना भी जरूरी है। कई बार क्या होता है कि जब कभी महामारी होती है तो केंद्र सरकार को लगता है कि ये चीज़ मेरे अधिकार क्षेत्र में नहीं है, राज्य सरकार को लगता है कि ये मेरे पास तो है ही नहीं, केंद्र जिम्मेदारी लेगा। तो चीज़ों को क्लियर नहीं किए जाने की वजह से, उनके विकेंद्रीकरण की वजह से या सीमांकन ना किए जाने की वजह से हम देखते हैं कि चीज़ें गड़बड़ा जाती है। तो इसीलिए ज़रूरी है कि पहले स्पष्टीकरण हो चीज़ों को लेकर के कि केंद्र की क्या क्या जिम्मेदारी है, राज्य की क्या क्या जिम्मेदारी है, किस किस को कैसे कैसे जिम्मेदारियां पूरी करनी है, यह सब मामला यहाँ पर हो सकता है। स्थानीय अधिकारियों और राज्य सरकारों को प्राथमिक कार्य दिए जाने चाहिए। यह खास है, केंद्र सरकार के पास पूरा देश है, इसलिए आप एक काम करें, राज्य सरकारों को थोड़ा आगे रखें और राज्य सरकारों तथा जो स्थानीय अधिकारी हैं उनको प्राथमिक कार्य दें, ताकि वे जल्द से जल्द सभी जगह पर पहुंच सकें और जो भी सुविधाएं हैं, जो भी आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति कर सकें। यहाँ पर विधि आयोग ने यह भी रिकमेंड किया है कि आपके पास एक लचीली महामारी योजना होनी चाहिए। लचीली इसलिए ताकि परिस्थितियों के अकॉर्डिंग बिहेव किया जा सके और समझा जा सके कि परिस्थितियों के अकॉर्डिंग क्या क्या निर्णय लेने हैं और उस तरफ कार्य किए जा सके। अगर कभी भी आने वाले समय में लॉकडाउन लगता है तो पहले ही क्लियर होना चाहिए कि लॉकडाउन की स्थिति में लोग कैसा बिहेव करेंगे और वाहनों की आवाजाही किस प्रकार होगी। आप पहले एक स्पष्ट रूपरेखा बना लीजिए, ऐसा नहीं है कि मतलब तुरंत के तुरंत सभी निर्णय लेने हो, पहले ही चीज़ों को आप फाइनल कर सकते हैं। आवश्यक और गैर आवश्यक सेवाओं के लिए आप पहले ही चीज़ों को निर्धारित कर दीजिए कि ये चीज़ें रहेंगी, ये चीज़ें नहीं रहेंगी। मनुष्य और जानवरों की स्वच्छता के लिए जो भी रसायनों का उपयोग किया जा सकता है महामारी के दौरान, आप उन रसायनों के लिए भी पहले एक सूची जारी कर देंगे और चीज़ों को स्पष्ट रखेंगे, ये भी बेहतर होगा। ये सब कहाँ करना है आपको, लचीली महामारी योजना के तहत करना है, यह सब चीज़ जरूरी है। इस प्रकार से इन्होंने ये अलग अलग रिकमेंडेशन दी। अब आगे क्या होता है कि विधि आयोग जब कभी भी किसी भी चीज़ को रिकमेंड करता है तो यह सभी प्रस्ताव जाएंगे सरकार के पास में। अब सरकार इन प्रस्ताव पर विचार करेगी, देखेगी, जानेगी, समझेगी क्या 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 चीज़ें की जा सकती है, क्या क्या चीज़ें नहीं की जा सकती, किसको करने से क्या क्या स्थितियां होंगी, परिस्थितियों को समझेंगे, जानेंगे आगे वाले समय में, उसके अकॉर्डिंग फिर चीज़ों को बिहेव करेंगे। और आने वाले समय में हम जल्द ही देखेंगे कि इससे संबंधित एक बिल बनाया जाएगा, क्योंकि कोरोना महामारी के दौरान हम लोगों ने देखा कि चीज़ें बहुत ज़्यादा गड़बड़ाई, चीज़ों में काफ़ी दिक्कत रही। तो इसीलिए अब हम यह भी देखते हैं कि सुधार की आवश्यकता है, बिल्कुल बहुत अधिक आवश्यकता है, और सुधार के लिए ही यह पूरी की पूरी रिपोर्ट हमारे सामने आई है। अभी आज के समय में क्या क्या कानून है हमारे पास में, तो देखिए पहले आईपीसी में उल्लेख था, अब चीज़ों का उल्लेख कर दिया गया भारतीय न्याय संहिता में। क्या क्या उल्लेख किया गया, जैसे कि भारतीय न्याय संहिता की धारा दो सौ इकहत्तर है, यह कहती है कि अगर कभी भी आपको पता है कि किसी काम को करने से महामारी का संक्रमण बढ़ सकता है, बीमारी का संक्रमण हो सकता है, लेकिन उसके बावजूद आप क्या कर रहे हैं, लापरवाही दिखा रहे हैं, मतलब आप वही कार्य कर रहे हैं जिनसे महामारी या बीमारी फैल सकती है, तो ऐसी स्थिति में आप अगर ऐसा कार्य करते हो पकड़ेगा तो भारतीय न्याय संहिता की धारा 271 के तहत आपके खिलाफ जो भी कार्रवाई होगी वह की जाएगी। यह बात थी लापरवाही की। अगर आप जानबूझ करके कोई घातक कार्य कर रहे हैं महामारी को या बीमारी को बढ़ाने के लिए, तो धारा दो सौ बहत्तर के तहत कार्रवाई की जाएगी। वहीं अगर आपको क्वारंटीन नियमों का पालन करने के लिए कहा गया लेकिन आप क्वारंटीन नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, तो धारा दो सौ तिहत्तर के तहत आपके विरुद्ध कार्रवाई करेगी सरकार। यह चीजें यहाँ पर स्पष्ट कर दी गई है पहले। क्लियर है मामला? तो ये कुछ अभी प्रमुख है हमारे पास में कानून जो महामारी से जुड़े हुए हैं, उसके प्रसार से जुड़े हुए हैं और किस प्रकार से बिहेव किया जाएगा उससे जुड़े हुए हैं। तो यह थी रिपोर्ट। सजेशन क्या क्या दिए हैं, क्या क्या रिकमेंडेशन दिया है, क्या क्या आप चाहते हैं व्यवस्था में, ये हर एक बात अब आप जान गए हैं। और हर एक बात को जान जाने के बाद में अब आप इस प्रश्न का आंसर बहुत अच्छे से कर सकते हैं। मेंस के आपके नोट्स बहुत अच्छे से बन जाएंगे। इसके अलावा आप क्या क्या और सुधार की उम्मीद करते हैं, आकांक्षा है आपके पास में, क्या क्या चाहते हैं कि व्यवस्था में क्या क्या रहे, तो इसको लेकर के भी आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं जिस प्रकार से चीज़ों को और अधिक सुधारा जा सकता है। जैसे कि हम लोग देखते हैं कि ब्लैक मार्केट बहुत ज़्यादा होती है महामारी के दौरान, हर व्यक्ति सोचता है कि अलग अलग चीज़ों को ब्लैक किया जाए, स्टॉक कर लिया जाए, चीज़ें गड़बड़ाती हैं उससे भी। तो इस प्रकार इस क्षेत्र में भी एक कानून होना चाहिए ताकि महामारी हो, लोग पहले ही परेशान हो, तो ब्लैक मार्केट नहीं होनी चाहिए किसी भी चीज़ के लिए। तो इस प्रकार से आप लोग अपने नोट्स में और चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं, कॉमेंट में भी बता सकते हैं। पर यह सेशन बेहद खास है आप सभी लोगों के लिए, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप बाकी साथियों तक ज़रूर शेयर करेंगे और वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाएंगे। हम लोग अगली वीडियो मुलाकात करेंगे कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए आप विदा दीजिए। Thank you so much.